अंतरिक्ष में अगर आज इंसान जा रहा है तो उसका बहुत श्रेय LAIKA नाम की एक डॉगी को जाता है। उसने हमारे लिए कुर्बानी दी, तब जाकर हमारा अंतरिक्ष में जाना संभव हो पाया। तीन नवंबर अंतरिक्ष के इतिहास में अहम दिन है। इसी दिन यानी तीन नवंबर उन्नीस को रूस ने Sputnik 2 नाम के अंतरिक्ष यान में LAIKA नाम की एक डॉगी को अंतरिक्ष में भेजा था। Sputnik 2 में बैठकर उसने धरती के चक्कर भी लगाए थे। LAIKA को एक तरह के परीक्षण के लिए भेजा गया था। इस मिशन का एक मकसद यह भी जानना था कि अंतरिक्ष में किसी इंसान को भेजना कितना सुरक्षित है और वहाँ की स्थिति कैसी है। दुखद बात यह है कि LAIKA ने इस स्पेस मिशन में अहम भूमिका निभाई, लेकिन वह धरती पर जीवित वापस नहीं आ सकी। आइए इस मिशन और LAIKA से जुड़ी कुछ खास बातें हम जानते हैं। यह एक सुसाइड मिशन था जो मानवता के लिए बड़ा बलिदान साबित हुआ। इसे सुसाइड मिशन इसलिए कहते हैं क्योंकि मिशन में शामिल वैज्ञानिकों को अंदाजा था कि LAIKA का धरती पर जिंदा वापस लौटना संभव नहीं है। उन्होंने जो अंतरिक्ष यान बनाया था उसमें तकनीकी खामी थी। तकनीकी रूप से वह रॉकेट इतना सक्षम नहीं था कि धरती पर वापस लौट सके। दरअसल सोवियत लीडर निकिता ख्रुश्चोव की डिमांड पर जल्दबाजी में वो रॉकेट तैयार किया गया था। पहले जो योजना बनाई गई थी उसमें पूरा इंतजाम करना था ताकि LAIKA वापस धरती पर जिंदा लौट सके। ज्यादा एडवांस Sputnik 2 के निर्माण पर काम चल रहा था, लेकिन दिसंबर से पहले उसको तैयार करना संभव नहीं था। ख्रुश्चोव ने इस मिशन को प्रोपेगेंडा के तौर पर देखा। वह चाहते थे कि बोल्शेविक क्रांति की चालीसवीं जयंती पर मिशन को लॉन्च करना ज्यादा फायदेमंद रहेगा। Sputnik 2 का साइज एक वॉशिंग मशीन से थोड़ा बड़ा था। LAIKA को Sputnik 2 के अंदर खुद को जीवित रखने के लिए प्रशिक्षण देने के लिए उसे छोटे-छोटे पिंजरों में प्रशिक्षण दिया जाता था। LAIKA को अंतरिक्ष मिशन पर जाने से पहले पूरा प्यार दिया गया। उसे अपने घर पर लाया गया ताकि वह अपने बच्चों के साथ खेल सके। मिशन पर रवाना होने से पहले टीम ने उसको गुड बाय कहा और उसकी नाक को चूमा। अंतरिक्ष में Sputnik 2 की लॉन्चिंग के समय LAIKA बहुत डरी हुई थी। उसके दिल की धड़कन और सांसें सामान्य से तीन से चार गुना ज्यादा तेज चलने लगी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। करीब तीन घंटे बाद उसकी हालत सामान्य पर लौटी। LAIKA की मौत का असल कारण लोगों से छिपाया गया। लोगों के बीच इसको लेकर तरह-तरह की अफवाहें फैल गई थी। कुछ कहते थे कि दम घुटने से उसकी मौत हुई, तो कुछ का कहना था कि बैटरी फेलियर होने की वजह से उसकी मौत हुई। असल कारण सन 2002 में सामने आया, जब सोवियत वैज्ञानिक दिमित्री मालशेनकोव ने वर्ल्ड स्पेस कांग्रेस में सच्चाई से पर्दा हटाया। अंतरिक्ष यान का तापमान बढ़ने के कारण उड़ान के चौथे सर्किट के दौरान सात घंटे के अंदर LAIKA की मौत हो गई थी। चूंकि अंतरिक्ष यान को जल्दी में बनाया गया था, इसलिए उसमें तापमान नियंत्रण प्रणाली सही से लगाई नहीं जा सकी, जिस वजह से सिस्टम फेल हो गया Sputnik 2 गर्म से गर्म होता चला गया और 100 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान को पार कर गया। अंतरिक्ष यान के अंदर का तापमान काफ़ी बढ़ने के बाद एक बार फिर LAIKA भयभीत हो गई और फिर वैज्ञानिकों ने उसकी धड़कन को तेज से तेज होते सुना। अंत में उन्होंने उसकी धड़कन को शांत होते सुना। Sputnik 2 पाँच महीने तक अंतरिक्ष में रहा। 14 अप्रैल सन उन्नीस को जब वह धरती पर लौटने लगा तो एक विस्फोट के बाद LAIKA के अवशेषों के साथ टुकड़ों में बढ़ गया। LAIKA की अंतरिक्ष यात्रा के बाद अंतरिक्ष से जुड़े एक रहस्य से पर्दा उठ गया था। अब साफ हो गया था कि किसी जीवित प्राणी को बाहरी अंतरिक्ष में भेजा जा सकता है। वैज्ञानिकों की समझ में आ गया कि पूरी तैयारी के साथ अगर भेजा जाए तो अंतरिक्ष में जिंदा रहना मुश्किल नहीं है। तो यही थी LAIKA की कहानी। LAIKA को space में भेजना ठीक था या गलत था, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलेंगे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए I love dogs and bye bye.